Hello guys, how are you, कैसे आप सब लोग? राधे राधे। मेरा channel Pushpa Gaur creative idea में आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैंने पुरानी टूटी फूटी घर में चप्पल की जोड़ी रखी हुई थी। वो बहुत अच्छी थी, बहुत महंगी थी, लेकिन वो ख़राब हो चुकी थी, तो मेरा मन नहीं कर रहा था कि मैं उनको फेंकूं, तो मैंने उनका रीयूज़ किया है, वापस उसको एक नया लुक दिया है। और आप लोग देख सकते हैं ये कितनी प्यारी और बिल्कुल नई जैसी हमारी चप्पल बन गई है। तो इसको मैंने किस तरह से बनाया है, चलिए हम वीडियो में देखते हैं। और एक ये है, ये देखिए, ये भी बिल्कुल नई हो गई है। तो बड़ी प्यारी सुंदर सी चप्पल है, इसे फेंकने का मन नहीं किया था, तो मैंने इसको वापस तैयार कर दिया है। देखिए काफ़ी मजबूत हो चुकी है, ये कहीं से भी नहीं निकलने वाली है और हम इसको आसानी से पहन सकते हैं। तो गाइज, मैं आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करना चाहती हूँ कि आप लोग भी इस तरह से छोटा-छोटा सा काम करके आप अपनी पुरानी चीज़ों को बिल्कुल नया जैसा बना सकते हैं और यूज़ ले सकते हैं। और ये काफ़ी मजबूत है, ये देखिए काफ़ी मजबूत है। अब इनका कुछ नहीं बिगड़ना, आप साल डेढ़ साल और आप इन्हें चला सकते हैं। देखिए, और बिल्कुल प्यारा सा लुक आ गया है। तो चलिए गाइस, हम देखते हैं हमने इनको कैसे तैयार किया। आइए
देखिए गाइस, ये पुरानी चप्पलें हैं। एक के तो ये देखिए अंगूठा ही निकल गया है और कलर फेड हो गया है। और ये काफ़ी मजबूत है, बहुत महंगी ली थी मैंने जब ली थी। और ये दूसरी बिल्कुल नहीं है, लेकिन रखी हुई, ये इसका तला अलग हो गया है, पड़े पड़े अलग हो गया था, तो ये किसी काम की नहीं थी। तो मैंने सोचा चलो इन्हें रिपेयर किया जाए। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने ग्लू गन को अच्छी तरह गर्म कर लिया है और इस तले के अंदर मैं पूरे में ग्लू गन लगा दूंगी। इस तरह से मैंने ग्लू गन लगाते हुए थोड़ी-थोड़ी दूर में लगाएंगे, एक साथ लगाने से ठंडा हो जाता है। तो ये देखिए, अब मैं आगे के पोर्शन में ग्लू गन लगाऊंगी। ग्लू गन ऐसा एक गम है दोस्तों जो बहुत ही मजबूती से हर चीज़ को चिपका देता है। तो ये देखिए, मैंने इसको दबा करके रखा है और अब ये अच्छी तरह से चिपक गई है। अब जहाँ थोड़ा-थोड़ा बाकी है वहाँ हम और लगा देते हैं ताकि ये और मजबूत हो जाएगी। और ये फटाफट सूख जाता है, ठंडा हो जाता है और हाथों हाथ चिपक जाता है। तो आप देखिए दोस्तों, ये दूसरी वाली का पूरा ही निकल गया था। तो इसमें मैं फटाफट से पूरी जगह ग्लू गन जल्दी जल्दी लगा दूंगी। ये अच्छी तरह से गर्म हो चुकी है, अब जल्दी सी ठंडी नहीं होगी।
दोस्तों, माफ़ी चाहती हूँ, थोड़ा गला ख़राब है, तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए अच्छी तरह बोल नहीं पा रही हूँ। तो ये देखिए जल्दी जल्दी हमने पूरी अच्छी तरह से ग्लूगन लगा करके इसको दोनों हाथों से प्रेस करते हुए दबा देंगे और अब मैं इसमें क्लिप लगा दूँगी ताकि ये अच्छी तरह से स्टिक हो जाए। तो दोनों में मैंने क्लिप लगा दी है। अब देखिए दोस्तों, इसका अंगूठा निकल गया था तो अंदर की साइड मैंने ग्लूगन को अंदर घुसा करके काफ़ी ग्लूगन अंदर डाल दिया है। अब पेचकस की सहायता से इसको अंदर दबाते हुए हम इसको देखिए अंदर दबा के, दबाते हुए फिर पेचकस बाहर निकाल लेंगे और फिर ऊपर से हमें थोड़ा सा प्रेस करना है तो ये हाथों हाथ चिपक जाता है। अब देखिए दोस्तों, ये अच्छी तरह से स्टिक हो गया ये भी और बहुत मजबूती से स्टिक हुआ है। अगर हम थोड़ा-थोड़ा काम करके इसी तरह से हमारे पुराने सामान को हम रीयूज़ कर सकते हैं। देखिए बिल्कुल nya chappal है, बस इतना सा निकला था और थोड़ा कलर फेड हो गया था। अब हमें क्या करना है, फैब्रिक ग्लू लेना है। ये जो ब्लू कलर वाला आता है, ये वाला, ये थोड़ा मजबूत होता है, ये पानी से भी नहीं हटता है। तो हमने छोटी साइज के वाइट हाफ कट मोती लिए हैं और पूरी जगह हम स्टिक की सहायता से मोती को लगा देंगे। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही आसान ट्रिक है और एकदम से nya chappal बनकर हमारा तैयार हो जाएगा और बहुत ही मजबूत होगा और बड़ा ही प्यारा सा लुक आएगा दोस्तों, देखिएगा। इस तरह से मैंने ये आगे और यहाँ ऊपर की साइड, ये देखिए अभी से कितना अच्छा लग रहा है। और ये पूरी तरह हम इसी की सहायता से मोती चिपका देंगे दोस्तों। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगता हो, थोड़ा भी अच्छा लगता हो दोस्तों, तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हमारी तबीयत भी ठीक नहीं होती है तो भी हम वीडियो बनाते हैं दोस्तों। मेरी इस वक्त बहुत ख़राब है तबीयत, बिल्कुल भी अच्छी नहीं है, चिकनगुनिया हो गया है मुझे, इसलिए मैं ज़्यादा कुछ कर भी नहीं पा रही हूँ। लेकिन वीडियो लाना ज़रूरी था, इसलिए मैंने ये ट्रिक आप लोगों के साथ शेयर करी है। इतनी तकलीफ़ भुगत कर भी मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आती हूँ। मैं अच्छी तरह बोल भी नहीं पा रही हूँ, लेकिन अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे, मेरी ट्रिक अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों ज़रूर कीजिएगा और वीडियो पूरा देखिएगा। इसी तरह से आपको मैं दोनों चप्पल करके दिखाती हूँ और फिर इनको पहन कर भी दिखाती हूँ। इस तरह से देखिए मैंने एक चप्पल पे ये स्टिक किए हैं गोल्डन के मिरर पर, मुझे अच्छे नहीं लगे। अब ये देखिए सिंपल सोबर हमारी चप्पल बनकर तैयार हो गई है और कितनी सुंदर लग रही है, बिल्कुल कंफर्टेबल है। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत thank you दोस्तों आप लोगों।